तो अब हम आ चुके हैं after effect में और यहाँ पर अपनी Photoshop की फ़ाइल को हम इंपोर्ट करेंगे। तो इंपोर्ट करते टाइम आपको थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि Photoshop में जो आपने लेयर्स बनाई हैं उनको प्रॉपर नेम दे, दे अगर दे सकते हैं तो दे देना, क्योंकि यहाँ पर वो हमें अरेंज करने में, उसको कंट्रोल करने में आसानी होगी अगर हमें नेमिंग हमारी सही होंगी, नहीं तो आपको थोड़ा सा उसको हेक्टिक हो जाएगा काम करने में, ठीक है। तो हालांकि मैंने वो चीज़ अभी नहीं की है, बट मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ वो चीज़ें। तो आपको क्या करना है, सिंपल आपको प्रोजेक्ट वाली विंडो पर जाना है और यहाँ से अभी आपको कोई साइज़ नहीं लेना है, कुछ नहीं करना है। तो ऑटोमेटिकली साइज़ हमारा जो डॉक्यूमेंट का साइज़ है, जो Photoshop का साइज़ है, वही ये ऑटोमेटिक ले लेगा। तो उसके लिए हमें प्रोजेक्ट विंडो खोलनी है और यहाँ पर डबल क्लिक करना है और अपनी फ़ाइल को सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट होने के बाद हमारा ये ऑप्शन शो करता है जिसमें कि फुटेज, कॉम्पोजिशन और कॉम्पोजिशन रिटेन लेयर साइजेस। तो हमें थर्ड ऑप्शन चूज़ करना है, जो हमारे Photoshop में जो साइज़ है, लेयर है, उसी तरीके से हमें वो सारी यहाँ पर after effect में चाहिए। तो हमें ये ऑप्शन इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ से ओके कर देना है। तो आप देख रहे हैं कि उसने एक कॉम्पोजिशन बना ली है ऑलरेडी, और मैं इसको यहाँ से ड्रैग करके यहाँ पर डालूंगा। तो आप देख रहे हैं टाइमलाइन पर हमारा पूरा डिज़ाइन शो हो चुका है। तो अब इसके अंदर चलते हैं कॉम्पोजिशन के अंदर, और ये हमारी सारी लेयर्स जैसे Photoshop में थी वैसे ही यहाँ पर अपीयर हो चुकी हैं। इसलिए मैं यही कह रहा था कि आपको नेमिंग जो है वो थोड़ी सी यहाँ पर करनी पड़ेगी। अभी मेरे को समझ नहीं आ रहा है कि कौन सा ऑब्जेक्ट क्या है, तो कुछ का नाम मैंने दिया हुआ है बट कुछ लेयर्स फाइव ज़ीरो ऐसे करके आ रही है, तो ये कंफ्यूजिंग थोड़ी सी चीज़ होती है। तो इसी के लिए मैं बोल रहा था कि आप थोड़ा सा टाइम देकर लेयर का नेमिंग ज़रूर कर लें, ठीक है। तो चलते हैं फिर आगे। अभी सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये लेयर्स को पकड़ते हैं हम यहाँ पर, और इसको हमें सबसे पहले हम एनिमेट करते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको पोजीशन पी प्रेस करके पोजीशन पे ले आता हूँ, और यहाँ से मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं टाइमलाइन को जूम। तो पाँच फ्रेम में अभी मैं फ़िलहाल इसको मैं की फ्रेम दे दे रहा हूँ। और अभी क्या करना है कि ये मुझे थोड़ा इसका मूवमेंट यहाँ से करना है कि ये लेयर्स यहाँ से इस तरफ मूव होंगी, इस तरह से टेक्स्ट आएगा, ठीक है। तो इसको अब क्या करेंगे, यहाँ से हम सिंपल इसको इजी ईज दे देंगे यहाँ पर, जो कि ये भी ठीक है रहेगी यहाँ पर। और इसमें क्या करूँगा मैं, मोशन ब्लर यहाँ पर ऑन कर रहा हूँ, और जो जो मुझ-, जिसको मुझे मोशन ब्लर देना है वो मैं यहाँ पर ये ऑप्शन ऑन कर देंगे। तो आप देख रहे हैं कि मोशन ब्लर टाइप वो यहाँ पर इफेक्ट वो आ रहा है इस तरह से। तो अभी ये एक साथ आ रहा है, तो मैं इसको अलग-अलग यहाँ से करूँगा। सबसे पहले मैं बॉर्न टू क्रॉस ये पह-, पहले आएगा, फिर उसके बाद ये आएगा हमारा। तो इस तरह से ये लेयर्स यहाँ पर आएंगी। तो ये सही लग रहा है, बेसिक सा Animation है जो कि दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें जाते हैं, वो पीछे जो माउंटेन है हमारा, तो अभी मैं इसको इमेज को नीचे से फेड करूँगा। तो आपको जाना है इफेक्ट एंड प्रीसेट में और यहाँ से लीनियर, ऑलरेडी मैंने टाइप कर रखा है लीनियर वाइप, ये हमें सेलेक्ट करना है, ठीक है। और इसको थोड़ा सा यहाँ से बढ़ाएंगे जब, तो अभी डायरेक्शन इसकी इस तरफ है तो मैं यहाँ से चेंज कर दूंगा इसको इस तरह से और फैदर इसमें दे दूंगा। तो देखने के ये मास्क हो चुका है मेरा एरिया जितना मेरे को चाहिए, यहाँ तक मैं इसको मास्क रखूँगा, ठीक है। तो ये ठीक है। और अभी आपको बाहर जाना है तो आपको टैब प्रेस करना है, तो आपको देख जाएगा ये पाथ पूरा कि कैसे हम अंदर कहाँ पर हैं इस टाइम। तो यहाँ पर मैं बाहर जाऊँगा। तो अभी इस माउंटेन को मैं एनिमेट करूँगा, तो यहाँ पर सिंपल वही लीनियर वाइप इसको यहाँ पर ड्रैग कर देते हैं, ठीक है। तो इस पर भी मैं की फ्रेम दे दूंगा, यहाँ से यू प्रेस करेंगे और पाँच फ्रेम में हम इसको, तो इसको मुझे इस तरह से अपीयर कराना है, ऐसे थोड़ा सा इसके पट्टी के हिसाब से हम कर देंगे इसको, तो ये इस तरह से अपीयर होगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर पूरा अपीयर होगा और फैदर मैं यहाँ थोड़ा बढ़ा दूंगा। स्टार्टिंग में हम इसको रखेंगे हंड्रेड के आसपास ही, अस्सी, और ये इस तरह से अपीयर होगा। तो मैं इसको माइनस में कर देता हूँ, मुझे उल्टा ये यहाँ से चाहिए, तो ये इस तरह से नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ जाएगा। तो ये मुझे लग रहा है, तो ये ठीक है इस तरह से, ठीक है। तो ये हमारा एक मोशन यहाँ पर तैयार हो चुका है। और ये जो बर्ड्स हैं इनको भी हम एनिमेट करेंगे। तो ये वाली लेयर हम पहले सेलेक्ट कर लेते हैं, ये लेयर है हमारी, ये इसको सिंपल पोजीशन पर मैं की फ्रेम दे दूंगा। फर्स्ट में मैं इसको यहाँ रखूँगा, सेकंड में कम से कम पंद्रह बीस फ्रेम का मैं ये यहाँ पर की फ्रेम दे दूंगा। फर्स्ट वाले फ्रेम से इसको बाहर निकाल दूंगा इस तरह से, और ये इसका स्लो मोशन आराम आराम से वो इस तरह से अपीयर होगा। वो हमारा वीडियो पूरा मोशन चल जाएगा, लेकिन ये बर्ड्स हल्के हल्के यहाँ पर मूव करते रहेंगे, तो जो कि अच्छे लग रहे हैं दिखने में। तो अभी हम यहाँ पर इन दोनों पट्टियों को भी मोशन देंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ये पट्टियाँ जो हैं इनको सेलेक्ट कर लूँगा अलग से, ये है हमारी। तो यहाँ पर इन पर लीनियर वाइप मैं यहाँ डाल दूँगा Animation, और इस वाले पर भी सेम ये डाल देंगे। तो आप देख रहे हैं कि ना वो एक साथ बनती हुई दिखाई दे रही है, पट्टियाँ चल रही हैं, तो टेक्स्ट और उसमें थोड़ा सा टाइम डिफरेंस हो रहा है, तो वो ठीक कर लेंगे हम यहाँ पर। और इन दोनों में हम फैदर भी डाल देंगे थोड़ा सा, ताकि वो स्मूथ ट्रांजिशंस यहाँ पर हो। इसको एक बार देख लेते हैं यू प्रेस करके। तो ये टाइम भी हमारा काफ़ी ज़्यादा है, तो इसको हम कर लेंगे पंद्रह दस के आसपास। और जो रेक्टेंगल है उसको थोड़ा टाइम कम करेंगे। जो पट्टी है वो पहले जाएगी और टेक्स्ट उसके साथ साथ ये सिंक में हो चुका है, जो ये ठीक लग रहा है। फैदर भी हमारा इसमें आ चुका है, लेकिन इस वाले में फैदर नहीं आया। इसको भी हम यहाँ से फैदर दे देंगे। ठीक है, आप देख रहे हैं कि स्मूथ हो जा रहा है यहाँ से। ठीक है, तो सेम यही Animation हम इसमें डाल देंगे अपने दूसरे वाले पट्टी में। तो इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, ये है हमारा और ये, हाँ, तो यहाँ से मैं सिंपल इन पे भी पेस्ट कर देता हूँ। और सेम ये Animation और ट्रांजिशन दोनों चली गई है इसमें यहाँ पर भी, तो ये भी इस तरह से चल रही है, ये भी सही है। अभी मैं क्या करूँगा कि इसको मैं, इसका Animation जो है वो मैं प्लस में कर दूँगा, जो कि अपोजिट वो चलेगा उस तरह से। यहाँ पर भी मैं इसको 90 कर देता हूँ। अभी आप देखेंगे कि ये उस तरफ से पट्टी आ रही है और ये इधर से बनती हुई आ रही है। तो यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, इसका सेम Animation मुझे करना है, इसको थोड़ा सा हमें पीछे करना है जिससे कि ये टेक्स्ट के बाद आए। ठीक है, तो ये सही है। यहाँ पर इसको थोड़ा सा पीछे कर देते हैं। ठीक है, तो ये Animation हमारी यहाँ बन चुकी है। अभी ये जो पट्टियाँ आ रही हैं उसके बाद ये माउंटेन वाला हमारा सीन आना चाहिए, जो कि पहले आ रहा है। इसको हम यहाँ पर सिंक में कर देंगे। तो मैं क्या करूँगा, इस माउंटेन वाले पार्ट को थोड़ा सा आगे बढ़ा दूँगा, ताकि ये जब आएगा उसके बाद ही अपना ये सीन बनना शुरू होगा। ठीक है, यहाँ से ये बनेगा। ठीक है, और ये ऊपर अपना Animation चल रहा है, तो ये तो ठीक हो चुका है अभी। और अभी क्या करेंगे, यहाँ पर ViratKholi की जो इमेज है इसको हम मोशन दे देंगे। तो इसको सेलेक्ट करते हैं सिंपल यहाँ मोशन देना है हमें, ज़्यादा कुछ हम यहाँ ऐसा कुछ एक्स्ट्रा Animation नहीं कर रहे हैं, सिंपल मोशन दे रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छी है और अच्छी इफेक्टिव लगती है देखने में भी। तो यहाँ से पोजीशन मैं इसको दे देता हूँ और फर्स्ट पोजीशन में इसको हम यहाँ से बाहर निकाल देंगे और इस तरह से Animation यहाँ पर होगी। तो यहाँ पर भी मैं इसको, इसका मोशन ब्लर ऑन कर दे रहा हूँ, ये इस तरह से आएगी और यहाँ पर सिंपल इसको इजी ईज हम यहाँ कर देंगे। तो ये देख रहे हैं कि काफ़ी एक अच्छा मोशन यहाँ पर दिखाई देगा, ये ठीक लग रहा है। अभी इसकी जो शेडो है वो रह चुकी है यहाँ पर, तो शेडो भी हमें हमारी अलग है तो हमें इसके साथ मूव करानी है। तो हमें क्या करना है, शेडो को सेलेक्ट करना है और ये हमें ये पेरेंट वाला जो है हमें इससे लिंक कर देना है ViratKholi की जो इमेज है उसके साथ। तो इसको ऊपर ले आकर हम यहाँ पर कर देंगे। अब देखेंगे कि जो शेडो वाली लेयर है वो भी साथ में इसके मूव कर रही है। तो ये हो गया हमारा यहाँ पर सही। अब इसके बाद हमारे ये जो बैग्स हैं इनको भी हम मोशन देंगे। तो यहाँ पर मैं इन दोनों को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब इन दोनों को मैं सेलेक्ट करता हूँ और इनकी पोजीशन पे की फ्रेम दे रहा हूँ। ठीक है, तो सबको ऑफ कर लेते हैं, इसी को हम यहाँ पर ऑन रखते हैं सिर्फ। तो यहाँ पर इतने फ्रेम में पाँच फ्रेम के आसपास मैं यहाँ पर इसको मूवमेंट दे देता हूँ और फर्स्ट वाले फ्रेम में हम इनको यहाँ से बाहर निकाल लेंगे इस तरह से। ये कुछ इस तरह से अपीयर होगा यहाँ पर। ठीक है, तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि इसमें इजी ईज हम यहाँ दे देंगे और ऊपर वाली लेयर में भी इजी ईज। तो अभी यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों लेयर को सेलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ से राइट क्लिक करके स्पीड ग्राफ जो है इसका मैं थोड़ा सा यहाँ इसको मैनिपुलेट कर रहा हूँ जिससे कि ये थोड़ा एक अच्छा सा Animation बन जाए। ठीक है, तो यहाँ पर ये भी हमारा ठीक हो चुका है। तो ये हमारा यहाँ पर सही बढ़िया बन चुका है। अब बचता है हमारा लोगो। तो लोगो को हम बाहर जाकर, सॉरी इसके अंदर जाकर यहाँ से सिंपल इसको फेड इन फेड आउट करेंगे, कुछ नहीं करेंगे ज़्यादा इसमें। यहाँ पर टी प्रेस करूँगा, ओपेसिटी का वो खुल जाएगा। तो यहाँ पर हमें ये ऑन करना है और यहाँ पर ज़ीरो कर दूंगा। ये सिंपल ये अपीयर, ऐसे अपीयर होगा। तो इसको हम लेयर को आगे कर देते हैं, जिससे कि ये सब आने के बाद फिर हमारा ये अपीयर होगा। <clears throat> तो ये एक बार इसको मैं चला के देख लेता हूँ। ठीक है, अभी काफ़ी फास्ट है हमारा Animation. तो एक बार इसको, जो कि अच्छा तो लग रहा है देखने में, तो मैं इसको 10 से 15 सेकंड में अंदर रखूँगा। तो मैं इसको यहाँ पर एन प्रेस करूँगा तो एक बार यहाँ पर ज़ीरो प्रेस करके हम देख लेंगे कि ये चल कैसे रहा है। अभी ये काफ़ी फास्ट है तो हमें थोड़ा इसको स्लो करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, या तो आप यहाँ से स्लो कर सकते हैं या फिर आप बाहर इसकी कॉम्पोजिशन पे बाहर जाएंगे। तो यहाँ पर मैं राइट क्लिक करूँगा और टाइम को स्ट्रेच कर दूँगा। इसकी जगह मैं ढाई सौ ये स्ट्रेच करूँगा और ओके कर दूँगा। अभी आप इसको चला के देखेंगे, जो कि ये अभी काफ़ी सही हो चुका है। तो दोस्तों देखा आपने, सिंपल हमने Animation से कितना एक अच्छा एक मोशन यहाँ बना लिया है, जो कि काफ़ी बढ़िया लग रहा है। ठीक है, इसके अंदर आप अपनी मर्जी से आप, अब मतलब जो भी आप इसमें कलाकारी कर सकते हो कर सकते हो। जैसे साउंड डिज़ाइनिंग, थोड़े से साउंड डाल सकते हो, ठीक है, बैकग्राउंड म्यूज़िक पीछे डाल सकते हो, जो जो मर्जी इसके साथ आप कर सकते हो, जो भी आ, लगता है आपको करना चाहिए। तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ लग रहा है। तो दोस्तों I hope जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, मेरा मेरा कुछ बोलने का जो भी तरीका आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये सब कुछ अच्छा लगा है, वीडियो सब कुछ समझ में आ रहा है, सब कुछ अच्छा लग रहा है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। तो ऐसे ही नए और कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें मैं Animation आपके लिए लाता रहूँगा और इसी फाइल का मैं Psd आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो कि आप खुद से Animation मोशन बना के ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप कुछ नया डिज़ाइन अपने माइंड से क्रिएटिव कुछ नया बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं फिर नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।